गणेश जन्मोत्सव की आप सभी दर्शकों को ढेर सारी शुभकामनाएँ। गणेश चतुर्थी के दिन भगवान गणपति जी की स्थापना की जाती है और उनकी विधि विधान से पूजा भी की जाती है। एक निश्चित समय पर गणेश जी का विसर्जन कर दिया जाता है। लेकिन पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, कैसे पूजा करेंगे और कैसे आप उनका मंत्र को जप करेंगे जो जीवन के विघ्न बाधाओं को समाप्त करेगा, वो कौन सा मंत्र है जो चंद्रमा को देखने के बाद जो दोष लगता है उससे निवारण देगा। तमाम बातें चलिए अंत तक बने रहिए। तो गणेश जी का जो गणेश जी का जन्मोत्सव हम मनाएँगे, गणेश उत्सव की शुरुआत हो गई है आज से ही। लेकिन इसकी खास रौनक ये है कि हर किसी के घर में गणेश जी पधारे हैं और गणेश चतुर्थी के दिन गणपति जी की स्थापना की जाती है। इनकी विधि विधान से पूजा भी की जाती है और फिर एक निश्चित समय पर गणेश जी की मूर्ति का विसर्जन किया जाता है। याद रखिए, गणेश जी का विसर्जन नहीं होता, गणेश जी की मूर्ति का विसर्जन होता है। गणपति बप्पा की स्थापना करना चाहते हैं तो मूर्ति स्थापना का शुभ मुहूर्त क्या है, इसकी विधि क्या है, आइए जानते हैं। देखिए, चतुर्थी तिथि की शुरुआत
30 अगस्त 2022 की शाम तीन बजकर तैंतीस मिनट पर होगी और चतुर्थी तिथि समाप्त 31 अगस्त 2022 की शाम तीन बजकर बाईस मिनट पर होगी। यानी 30 अगस्त को तीन तैंतीस से चतुर्थी तिथि प्रारंभ है और समाप्त होगा 31 अगस्त को शाम तीन बजकर बाईस मिनट पर। पूजा का शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह ग्यारह बजकर चौबीस मिनट से दोपहर एक बजकर चौवन मिनट तक और विसर्जन 9 सितंबर 2022 को अनंत चतुर्दशी के दिन होगा।
अनंत चतुर्दशी के दिन किए जाएँगे। तो गणेश जी की स्थापना विधि क्या है? देखिए, गणेश चतुर्थी पूजा के लिए मिट्टी से बनी हुई गणेश जी की प्रतिमा सबसे उत्तम मानी जाती है और गणपति जी को इस दिन पूरे धूमधाम के साथ घर लाइए। एक चौकी पर पीले वस्त्र का आसन लगाकर उस पर गणेश जी की प्रतिमा स्थापित करें। अब इसके बाद गंगा जल पंचामृत से गणेश जी का अभिषेक करें, उन्हें नए वस्त्र अर्पित करें। वस्त्र सफ़ेद नहीं होगा, पीले रंग का होगा। फिर उन्हें चंदन, धूप, दीप, सिंदूर, पुष्प, मोदक और फल चढ़ाएँ। इसके बाद गणेश जी की आरती करें और 10 दिनों में से आप जितने दिन के लिए गणेश जी को रखना चाहते हैं उतने दिन रखकर विधि विधान से पूजा करें और निश्चित अवधि में उनका विसर्जन कर दें। तो पूजन विधि क्या है? देखिए, जो आपने स्थापित की है गणेश जी की प्रतिमा, रोज विधि विधान से पूजा कीजिए। जैसे कि सूर्योदय से पहले उठ जाएं, स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें और गणेश जी के सामने बैठकर दीपक जलाएं और पूजा करें। पहले तो गंगा जल से अभिषेक करें, फिर अक्षत, पुष्प, दूर्वा अर्पित करें, फिर उनका सबसे प्रिय मोदक का भोग लगाएं। धूप दीप जलाकर उन गणेश जी की आराधना करें। अंत में आरती करें और मंत्र जप करें। शाम के समय गणेश जी की फिर से पूजा करें। गणेश जी की चालीसा का पाठ कर सकते हैं। मंत्र बहुत सारे हैं। सबसे आसान मंत्र है ओम गंग गणपतये नमः, ओम गंग गणपतये नमः। तो इस मंत्र का जप कर सकते हैं। वैसे तो बहुत सारे मंत्र हैं, जैसे ओम हस्ती पिचासी लिखें स्वाहा। भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी से गणेश जी का उत्सव गणेश जी की घर में स्थापना के साथ शुरू होता है और लगातार 10 दिन तक गणेश जी की प्रतिमा की विधि विधान से पूजा होती है और अनंत चतुर्दशी के दिन गाजे बाजे के साथ उन्हें उनको उनकी मूर्ति का विसर्जन किया जाता है। तो जब आप चंद्रमा का दर्शन कर लें भूल से, और दोष दूर करने के भी मंत्र होता है। सिंह प्रसेनम वधित सिंहो जामवतः हतः सुकुमारकमा रोदिस्तु होस स्मकम। तो ये मंत्र है। तो इस मंत्र का जप कर लें या फिर एक कंकल उठाकर पीछे की तरफ फेंक दें, इससे भी दोष कट जाते हैं। अपनी राशि के अनुसार भी गणेश जी को आप उनके प्रिय चीज भोग लगा सकते हैं। जैसे मेष राशि वाले बूंदी के लड्डू का भोग लगाएं, वृषभ वाले मोदक के लड्डू का भोग लगाएं, मिथुन राशि वाले गणेश जी को हरे रंग का वस्त्र अर्पित करें, कर्क राशि वाले गणेश जी को चंदन का तिलक लगाएं और सिंह वाले गणेश जी को लाल पुष्प अर्पित करें, कन्या राशि वाले गणेश जी को पान अर्पित करें और तुला वाले गणेश जी को सफ़ेद रंग के पुष्प अर्पित करें, वृश्चिक वाले गणेश जी को सिंदूर और लाल पुष्प अर्पित करें, धनु वाले पीले रंग के पुष्प और पीले रंग के वस्त्र उन्हें अर्पित करें, मकर वाले भगवान गणेश को नीले कलर का पुष्प अर्पित करें और कुंभ वाले भगवान गणेश को सूखे मेवों का भोग लगाएं। जो मीन वाले हैं वो पीले रंग के पुष्प अर्पित करें तो आपके जीवन की परेशानियां दूर होती है। अगर कार्य में किसी भी प्रकार की बाधाएं आ रही है, पीड़ित बुध है कुंडली में, यानी बुध अच्छा फल नहीं दे रहा है, विद्यार्थियों के लिए सही नहीं चल रहा है, पढ़ाई लिखाई में अच्छा नहीं हो पा रहा है, या फिर कर्जों से परेशान है, आपका स्वास्थ्य अच्छा नहीं है, मानसिक टेंशन है, तो इन तमाम परेशानियों से मुक्ति पाने के लिए अपनी राशि अनुसार आप गणेश जी को चीज़ें अर्पित कर उन्हें मना सकते हैं। हर तरह की इच्छा भी पूर्ति होगी, सफलता भी मिलेगी और चंद्रमा अगर गड़बड़ है वो भी शुभ फल देने लगेगा। एक कहानी है, छोटा सा कहानी है, उसको जरूर सुनना चाहिए। एक बार पार्वती जी स्नान करने के लिए जा रही थी। उन्होंने अपने शरीर के मैल से एक पुतला निर्मित किया और उसमें प्राण फूके।
गृह रक्षा के लिए उसे द्वारपाल के रूप में नियुक्त किया। ये द्वारपाल गणेश जी थे और गृह में प्रवेश के लिए आने वाले शिव जी को उन्होंने रोका तो शंकर जी ने रुष्ट होकर युद्ध में उनका मस्तक काट दिया। जब पार्वती जी को इसका पता चला तो दुख के मारे विलाप करने लगी। उनको प्रसन्न करने के लिए शिव जी ने गज का सर काट कर गणेश जी के धड़ से जोड़ दिया और गज के सिर जुड़ने के कारण उनका नाम गजानन गजानन पड़ा। तो 10 सितंबर शुक्रवार से गणेश महोत्सव का आरंभ हो रहा है और अगले वर्ष फिर से आने की कामना के साथ 10 दिन के बाद अनंत चतुर्दशी पर गणेश जी की मूर्ति की परम जो विसर्जन है उसकी परंपरा है। और गणेश चतुर्थी पर चूँकि ये पर्व तीन चरणों में मनाया जाता है। देखिए, पहला चरण जो होता है गणेश जी के घर में आगमन का होता है और गणेश जी को घर लाया जाता है। इसके बाद जो दूसरा चरण है उनकी स्थापना का होता है। विधि पूर्वक मूर्ति की स्थापना करें और दस दिनों तक उनकी पूजा करें और अंत में मूर्ति का विसर्जन करें। मान्यता है कि गणेश चतुर्थी यानी चतुर्थी तिथि के दिन चंद्रमा का दर्शन नहीं करना चाहिए, कलंक लगता है। अगर भूल से दर्शन हो जाए तो आप मंत्र जप जरूर करें। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो गणेश जी को बहुत पसंद है और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो भूल कर भी उन्हें नहीं अर्पित करनी चाहिए। तो चलिए जानते हैं कि गणेश जी को कौन सी वस्तु नहीं अर्पित करनी चाहिए। पहला है सफ़ेद कलर का वस्त्र या सफ़ेद कलर का जनेऊ। गणेश जी को आप अर्पित नहीं कर सकते, उन्हें पसंद नहीं नहीं है सफ़ेद रंग, इसलिए पीले रंग के ही अर्पित करें। टूटे हुए और सूखे चावल अर्पित ना करें। जब भी उनको अर्पित करें तो चावल साबुत हो और भीगा कर अर्पित करें, धोकर। और पीले रंग के चंदन अर्पित करें और तुलसी तो भूल कर भी ना चढ़ाएं, केतकी के पुष्प भी ना चढ़ाएं। अगर कोई विशेष मनोकामना हो, लंबे समय से पूरी नहीं हो पा रही हो, तब केला का पत्ता या पान का पत्ता ले आएं और जब आप पूजा कीजिएगा, पूजा करने के दौरान ही करना है, केले के पत्ता पर एक मुट्ठी आप साबुत चावल रखें, उसके ऊपर एक सिक्का रखें, एक लड्डू रखें और एक सुपारी रखें। दुर्वा घास है तो एक दो रख सकते हैं। इसके बाद गणेश जी को गणेश जी के सामने ही रखिए। बाद में जब पूजा वगैरह कर लें तब जो चावल है आपके खाना बनाने वाले चावल में डाल दें, जो सिक्का है उसको संभाल कर रख लें अपने पास, और जो लड्डू है प्रसाद के रूप में पूरे घर के साथ लोगों के साथ मिलकर खाएं। और तो ये सभी काम करने से क्या होते हैं, जीवन की हर कष्ट परेशानी दूर होते हैं। तो गणेश जी घर आ रहे हैं, उनकी कुछ पसंदीदा चीज़ें हैं जो उन्हें आपको जरूर अर्पित करना है। पहला है दुर्वा घास, उनको बहुत प्रिय है। गणेश जी की पूजा में दुर्वा घास जरूर अर्पित करें। दूसरा है केला। केला अर्पित करने से फलों में सबसे प्रिय है केला उनको, तो गणेश जी को जब भी अर्पित करें जोड़े की संख्या में अर्पित करें। इसके बाद आता है गन्ना। गन्ने का बहुत महत्व है। गणपति जी की जब भी पूजा करें उन्हें गन्ना अर्पित करें तो जीवन में मिठास घुलता है। लाल गुड़हल का पुष्प बहुत प्रिय है उन्हें, लाल गुलाब भी अर्पित कर सकते हैं। आपको शुभ लाभ की प्राप्ति होती है। और अगर आप गणेश जी को मोदक, लड्डू या गुड़ जो भी आपके पास है, मिष्ठान अर्पित करते हैं तो गणपति बप्पा आपके जीवन में खुशियाँ घोलते हैं। अगर चावल के आटे से मोदक बनाए तो ज़्यादा अच्छा है। सिंदूर सिंदूर का चोला उन्हें अर्पित करना यानी पूरे बॉडी में लगाना या सिंदूर का तिलक लगाना सबसे शुभ है। लेकिन जो महिलाएं हैं वो गणेश जी को सिंदूर अर्पित नहीं करेंगी, जो पुरुष हैं वो कर सकते हैं। और ऐसा करने से जीवन में सुख और सौभाग्य दोनों ही बढ़ता है। तो गणेश जी की पूजा में इन चीज़ों को शामिल जरूर करें, क्योंकि गणेश जी की पूजा में अगर इन चीज़ों को आप रखते हैं तो गणेश जी प्रसन्न भी होते हैं और जीवन में खुशियों से आपके जीवन को भर देते हैं। तो ये तो थी सिंपल तरीका गणेश जी को मनाने का। लेकिन पंचामृत से अभिषेक जरूर कीजिएगा, गंगा जल और पंचामृत, और फिर नए वस्त्र अर्पित करना है। और 10 दिनों में आपको जितना दिन उनको रखना चाहते हैं आप रखिए, क्योंकि जितने भी दिन बप्पा आपके घर में रहेंगे उतने दिन जीवन में सिर्फ खुशियां ही आएगी, दुख तकलीफ सारे चले जाएंगे। तो पूजा करने के विशेष विधान हमने आपको बताए। गणेश जी के मंत्रों का आप जप कीजिएगा अंत में और आरती जरूर कीजिएगा। हम आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव, धन्यवाद।